मॉर्निंग बच्चों, कैसे आप सब लोग। आज का जो वीडियो है cs executive स्टूडेंट्स के लिए है, सेकंड ग्रुप के ऊपर है, Module 2 के ऊपर है। पेपर नंबर जो हमारा 8 है Financial and Strategic Management. किस तरीके से हमें FSM की हमें प्रिपरेशन करनी है, किस तरीके से हमें तैयार करना होगा ये पेपर हमारा, ठीक है जी। जैसे कि आपको पता है हमारा जो पेपर नंबर 8 है Financial and Strategic Management, ये total multiple choice question based है, एमसीक्यू क्वेश्चन बेस्ड है। और हमारा ये जो पेपर नंबर 8 है FSM, ये दो पार्ट्स में डिवाइडेड है, ठीक है जी, दो पार्ट्स में डिवाइडेड है। पहला पार्ट हमारा जो है सेक्शन ए जो है वो है FM, that is financial management, ठीक है जी, Financial Management. दूसरा सेक्शन जो है बी सेक्शन जो हमारा है वो है SM, strategic management, strategic management. FM जो हमारा है ये प्रैक्टिकल सब्जेक्ट है, ये कितने मार्क्स का है, ये हमारा 60 मार्क्स का है, ठीक है जी। दूसरा सब्जेक्ट हमारा Strategic Management, ये हमारा कितने मार्क्स का है, ये हमारा 40 मार्क्स का है, ठीक है जी, 40 मार्क्स का है। एफएम आपका टोटली आपको पता है ये जो सब्जेक्ट Financial Management है प्रैक्टिकल बेस्ड है, इसमें हमें अच्छे, बहुत ही अच्छे अच्छे चैप्टर है प्रैक्टिकल के, जो आपने, अगर आप ग्रेजुएट स्टूडेंट हो तो आपने देखा होगा मैनेजमेंट अकाउंटिंग बोलते थे आपके बीकॉम में, Financial Management यहाँ पर बोलते हैं, ठीक है, वहाँ पे आप लोगों ने ये चैप्टर सभी कर रखे हैं, ठीक है। पर लेवल का डिफरेंस है, वहाँ पर जो क्वेश्चन होते हैं बहुत बड़े-बड़े आते हैं, ठीक है, और वहाँ पर बारीकी पे ध्यान नहीं दिया जाता, यहाँ पर बहुत ही बारीकी से आपको अच्छे से सिलेबस जो है तैयार करना होगा, ठीक है ना, बहुत ही बारीकी से, बहुत ही अच्छे तरीके से सारा सिलेबस तैयार करना होगा Financial Management का, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर आपको जो मोस्टली चैप्टर आपको आते हैं, जो प्योर अगर प्रैक्टिकल बेस्ड बात करें और बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अब देखिए सबसे पहला जो हमारा चैप्टर होता है प्रैक्टिकल की अगर बात करें, लीवरेज। इससे पहले आपको पता है इंट्रोडक्शन होता है, इंट्रोडक्शन चैप्टर अच्छे से करिएगा क्योंकि उसमें से भी कम से कम 3 से 4 क्वेश्चन आपको देखने को पेपर में मिलेंगे ही मिलेंगे। बहुत ही सिंपल है, कुछ टेक्निकल नहीं है, ठीक है, तो इसको इंट्रोडक्शन को भी अच्छे से करिएगा। पहला चैप्टर हमारा लीवरेज है, दूसरा है हमारा डिविडेंड पॉलिसी, तीसरा है कॉस्ट ऑफ कैपिटल, ठीक है, चौथा है हमारा कैपिटल स्ट्रक्चर, पांचवा है हमारा वर्किंग कैपिटल। वर्किंग कैपिटल में आपको पता है वर्किंग कैपिटल के अंदर बहुत कुछ है। वर्किंग कैपिटल फाइनेंस है, इन्वेंट्री मैनेजमेंट है, आपका रिसीवेबल मैनेजमेंट है, ये तीन चैप्टर आपके वर्किंग कैपिटल में ही है, ठीक है जी। उसके बाद आपका चैप्टर आ जाता है जी पोर्टफोलियो मैनेजमेंट, जिसको आप इन शॉर्ट पोर्टफोलियो लिख सकते हो। उसके बाद एक बहुत बड़ा चैप्टर आपका आ जाता है कैपिटल बजटिंग, ठीक है जी। अब देखिए जैसे कि आपको पता है ये जो हमारा 60 वाला पोर्शन है इसमें डिविडेंड पॉलिसी बहुत आसान है, लीवरेज बहुत आसान है, कॉस्ट ऑफ कैपिटल बहुत आसान है, ठीक है जी। इनमें इन तीनों में अगर आप खास स्पेशली बात करें, यहाँ पे छोटे छोटे क्वेश्चन बहुत ज़्यादा बनने के चांसेस होते हैं लीवरेज में भी, क्योंकि ये तीनों चैप्टर टोटली फार्मूला बेस्ड है। तो आप समझ लीजिए आपके जो एमसीक्यू प्रैक्टिकल आएंगे ना, इन तीनों चैप्टर में से ही सबसे ज़्यादा आने वाले हैं, ठीक है जी। कारण क्या है, क्योंकि इन चैप्टर्स का जो बेसिक स्ट्रक्चर ही है ना, वो छोटे छोटे क्वेश्चंस वाला ही है, ठीक है। तो क्योंकि हमारा एमसीक्यू बेस्ड आना है, फॉर एग्जांपल वर्किंग कैपिटल लगा लीजिए आप, वर्किंग कैपिटल फाइनेंस में आपने देखा होगा बड़े बड़े क्वेश्चन आप लोगों ने किए होंगे, मैंने भी, अगर आपने मेरी क्लासेस हमारी क्लासेस बाय करी हुई हैं cs executive की, ठीक है, तो उसमें आपने देखा होगा वहाँ पर मैं जब करवा रहा हूँ तो मैं पहले आपको फुल फ्लेज क्वेश्चन करवा रहा हूँ। फुल फ्लेज क्वेश्चंस में क्या है कि आपको फुल फ्लेज क्वेश्चन में आपको पहले सारा का सारा कॉन्सेप्ट्स, तो यहाँ पे ये नहीं, पहले हम ये नहीं देखते कि एग्जाम में कैसे आएगा कैसे नहीं आता, पहले हम कॉन्सेप्ट क्लैरिटी करते हैं, फिर उसके बाद एग्जाम में किस तरीके से बनते हैं फिर उस पर आते हैं, ठीक है ना। तो मतलब क्या है, वर्किंग कैपिटल फाइनेंस में जो मोस्टली चैप्टर जो बहुत बड़ा है क्वेश्चन का बेसिक स्ट्रक्चर ही इस तरीके से है कि वहाँ पर इंस्टीट्यूट क्वेश्चन बनाते वक्त ही उनके पसीने छूट जाते हैं कि भाई किस तरीके से इसमें से प्रैक्टिकल निकाला जाए, क्योंकि एक नंबर का ही तो क्वेश्चन आना है, एक नंबर का तो क्वेश्चन आना है। अब बहुत ज़्यादा अगर बड़ा क्वेश्चन दे देंगे तो बच्चा अटैम्प्ट कैसे करेगा पूरा पेपर, ठीक है ना। कई कई बार होता है कि हमें डेढ़ सौ नंबर का पेपर होता है, वन फिफ्टी, वन फोर्टी मार्क्स का पेपर हंड्रेड में दे दिया जाता है, मतलब एक्चुअल में उसकी औकात बनती है डेढ़ सौ नंबर में, वन फिफ्टी में, ठीक है, वन फोर्टी में, वन थर्टी में, पर वो सौ नंबर में कन्वर्ट किया होता है। इसलिए बच्चों, बच्चे बोलते हैं लेंथी बहुत है सर, पेपर लेंथी बहुत आया, ठीक है ना, लेंथी ही आया इस वजह से हमें अटेम्पटेशन नहीं हो पाई। तो इसलिए कोशिश इंस्टीट्यूट की यही होती है कि भाई हमें इस तरीके से पेपर देना है कि थोड़ा सा डिफिकल्ट भी हो, लेंथी भी हो, इतना भी लेंथी ना हो कि बच्चे अटैम्प्ट ही ना कर पाए, ठीक है ना। तो मतलब क्या है, वर्किंग कैपिटल फाइनेंस में से चैप्टर प्रैक्टिकल आने के चांसेस कम हो जाते हैं। इन्वेंट्री मैनेजमेंट में से जरूर आता है, रिसीवेबल मैनेजमेंट में से भी जरूर आता है। पोर्टफोलियो, पोर्टफोलियो भी बहुत इंपॉर्टेंट है प्रैक्टिकल के लिए। रीज़न में भी आपको पता है ये भी टोटली फार्मूला बेस्ड है, ठीक है, इसमें भी दो से तीन क्वेश्चन जरूर आने वाले हैं।
ठीक है। कैपिटल बजटिंग बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको अच्छे से करिएगा, ठीक है। काफ़ी कुछ है इसमें, क्योंकि इसमें क्या है, खासियत क्या है इस चैप्टर की, प्रैक्टिकल के साथ साथ आपको प्रैक्टिकल में से ही प्रोविजंस निकल आती हैं, तो उन प्रोविजंस में से भी आपको क्वेश्चन आ सकते हैं, ठीक है ना, उन प्रोविजंस में से ही क्वेश्चन आ सकते हैं। तो ये हमारा पूरा एफएम का सिलेबस था। Strategic Management, Strategic Management आपको पूरा ऑलमोस्ट सिलेबस बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि लिमिटेड सा सिलेबस है, ठीक है। गिनती चुनती के हमारे पास पांच ही चैप्टर हैं, ठीक है। तो हमारा चैप्टर नंबर थ्री है, चैप्टर नंबर थ्री जो है वो थोड़ा सा अगर आप जस्ट रीडिंग वाला है, ठीक है, उसमें इतनी ज़्यादा अपना डिटेल में नहीं है, ठीक है। बाकी जो है खास करके चैप्टर नंबर वन इंट्रोडक्शन वाला है, स्ट्रेटेजिक इम्प्लीमेंटेशन वाला चैप्टर है हमारा, ठीक है, फॉर्मुलेशन, स्ट्रेटेजिक फॉर्मुलेशन, इम्प्लीमेंटेशन, ठीक है। और लास्ट चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है जी। अच्छे से इस तरीके से अगर आप करते हो तो बहुत ही अच्छे तरीके से आपकी एग्ज़ाम की प्रिपरेशन हो जाएगी, ठीक है जी। तो उम्मीद करता हूँ अच्छे से आपको कॉन्सेप्ट पता लगे होंगे, चीज़ें पता लगी होंगी। तो इस तरीके से आप पॉलिसी अपनाइए, आपका पेपर बहुत अच्छे से तैयार हो जाएगा, ठीक है। तो आज के चैप्टर में, आज के लेक्चर में बच्चों इतना ही। Thank you, good bye.